नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे हिंदी साहित्य यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो भी J N U, B H U, Jamia, D U, A M U में एडमिशन लेने वाला है। तो उन सभी को ये स्टूडेंट्स को पता है कि यूजी और पीजी में बहुत ज़्यादा ही लग रहा था कि यूजी में हमारा CUET होगा या पीजी में CUET होगा। तो ये मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में कंफर्म करा दिया है कि आपका पीजी में CUET जो कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट है नहीं होगा। अब जो ये आपका CUET होने वाला है ये यूजी कोर्सेज में होगा, क्योंकि आप सभी को पता है पीजी में ये पहले से ही आपका एंट्रेंस होता आ रहा है पर यूजी में नहीं है। तो उसको यहाँ पर क्लियरिफाई कर दिया है और ये नोटिस आ चुका है, समझ गए। तो इसके अंदर आपको पूरी संपूर्ण जानकारी मिलेगी, चाहे यूजी वाले हों या पीजी वाले हों, तो उनको ये जानना जरूरी है कि आपका एग्जाम पैटर्न क्या है, एग्जाम के फॉर्म कब आएंगे, आपका जो फॉर्म है एप्लीकेशन फॉर्म कब रिलीज़ करेगा एनटीए या अपना CUET, जो CUET जो हमारा होने वाला है एनटीए कब रिलीज़ करेगा, एग्ज़ाम जो है किस माह में होगा, क्योंकि उसी हिसाब से हमको प्रिपरेशन करनी है, प्रिपरेशन करनी है, स्ट्रेटजी बनानी है और अच्छे से उसको फॉलो करना है। तो ये आपको जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये याद रखने हैं। और जो इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि आप सभी को पता है कि यहाँ पर ऐसे हेल्पफुल कंटेंट मिलते रहते हैं। तो हम सभी यूनिवर्सिटीज़ को लेके चलेंगे, J N U, B H U, Jamia, D और एम यू। तो मैं सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये बता दूं कि आपका जो है ये एप्लीकेशन फॉर्म कब तक रिलीज़ करेगा एनटीए। तो ये जो नोटिस आपके समय स्क्रीन पर ये आ रहा है, तो इसमें ये कहा गया है कि आपका फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 2022 को आपका जो है फर्स्ट वीक में, आप फर्स्ट वीक समझ सकते हैं, फर्स्ट वीक में एक से लेके फर्स्ट वीक में साथ में जो भी इस डेट्स में आपका जो है फर्स्ट वीक में आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ कर देगा। अभी कंफर्म डेट नहीं है कि 4 तारीख को निकालेगा, 5 को निकालेगा, 2 को निकालेगा, 3 को निकालेगा, पर हमको एक हाँ कॉमन हम ये ले सकते हैं कि फर्स्ट अप्रैल जो फर्स्ट वीक है अप्रैल का, उसके अंदर हमारे एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ कर दिए जाएंगे। अब ये माइंड में ये रहेगा कि भैया यहाँ पर आपको ये तो बता दिया आपने कि फॉर्म फर्स्ट अप्रैल से निकलने हैं या फर्स्ट वीक से निकलने वाले हैं, अब इसका जो एग्ज़ाम है ये कब लेगा एनटीए, और ये सभी यूनिवर्सिटीज़ में हो रहा है तो कब तक एनटीए इसका एग्ज़ाम लेगा। तो ये भी मैं आपको इसके अंदर कंफर्म कराना चाहता हूँ कि आपका एग्ज़ाम कब तक होने वाला है, क्योंकि उसी हिसाब से आपको प्रिपरेशन करनी है, स्ट्रेटेजी बनानी है और उसको फॉलो करना है बहुत ही शानदार तरीके से। तो इसके अंदर मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए फर्स्ट जो उसमें बताया मैंने आपको, फर्स्ट बात जो आपको मैंने बताई है, अप्रैल के माह में फर्स्ट वीक में आपके एप्लीकेशन फॉर्म निकलेंगे, आपका जो एग्ज़ाम है वो जुलाई में कम, कम आपको कंडक्ट कराया जाएगा। जुलाई में, जुलाई में फर्स्ट वीक में, जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका जो है एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा CUET का, जो एनटीए कंडक्ट करा रही है। तो दो बातें आपको पता चली, किस माह में आपके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होंगे और एग्ज़ाम कब होगा। ये दोनों बातें आपके माइंड में अब नहीं होनी चाहिए। और इसके रिगार्डिंग कोई और डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। हमारे दो TELEGRAM CHANNEL हैं, जिस-, जैसे कि एक है स्टूडेंट्स का, उसके अंदर J N U, B H U, Jamia D और सभी यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स उसमें पार्टिसिपेट करे हैं, उसमें है। वो एक है हमारा अपडेट का चैनल, जहाँ पर 2000 से प्लस स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, वहाँ पर वो सभी यूनिवर्सिटीज़ के हमको अपनी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है टाइम टू टाइम। और मैंने आपको ये भी बता दिया, अब बताऊंगा मैं आपको Exam pattern क्या रहने वाला है, क्योंकि संपूर्ण वीडियो है, एक ही वीडियो में सारा कवर हो जाना चाहिए। तो आपको हम बताएंगे अब Exam pattern की। देखिए Exam pattern जो इस नोटिस के अकॉर्डिंग है और जो कल जो है यूजीसी के जो चेयरमैन हैं उनकी तरफ से जो इंटरव्यू हुआ था एक घंटे का, तो उसी में मतलब कुछ बातें जो कही गई हैं वहीं से जो बातें इंपॉर्टेंट हैं वही मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। Exam pattern की बात करें तो थ्री पार्ट में डिवाइडेशन इसका होने वाला है, part A, part B, part C. Part A ऐसा होगा पेपर जिसमें लैंग्वेज होंगी, लैंग्वेज होंगी, भैया बोलेंगे लैंग्वेज क्या होने वाली भी है इसमें, लैंग्वेज क्या होंगे, हम क्या लैंग्वेज ले सकते हैं ये भी आप बताना, और कितनी लैंग्वेजेस होंगी ये भी बताइए। तो देखिए लैंग्वेज इसके अंदर हिंदी, इंग्लिश, मराठी, उर्दू, जितनी भी हमारी भाषाएं हैं उनका ये लैंग्वेज में पेपर होगा, समझ गए। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मैं बता दूं, आप सभी के सभी हिंदी या इंग्लिश में से चूज़ करिए। बाकी जो भी मराठी लेना चाहता है या उर्दू लेना चाहता है वो उर्दू ले सकता है, मराठी ले सकता है, तमिल ले सकता है, तेलुगु ले सकता है, तो वो उन पर डिपेंड करता है। पर ज़्यादातर स्टूडेंट्स हैं cucet में हिंदी और इंग्लिश को चूज़ करेंगे। अगर आप हिंदी की तैयारी करना चाहते हैं cucet की, तो आप सभी हमसे जुड़ जाइए, क्योंकि आप सभी को पता है कि हिन्दी साहित्य चैनल जो है हिंदी की बहुत बढ़िया प्रिपरेशन कराता है। तो आपसे भी जुड़े रहें, जैसे भी आपकी इन्फॉर्मेशन आएगी Exam pattern के रिगार्डिंग पूरी हमको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी, सिलेबस मिल जाएगा, उसके हिसाब से हम आपकी क्लासेस शुरू करा देंगे। तो हिंदी का मैंने कंप्लीट कर दिया। अब बताते हैं पार्ट बी। पार्ट बी होने वाला है डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट। तो डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट का मतलब ये है आपका इसके अंदर सब्जेक्ट का पूछा जाएगा। जैसे कि मैं आपको बताऊं, जैसे मैंने लिया बीए ऑनर्स हिंदी में, तो मुझे हिंदी की सारी नॉलेज होनी चाहिए। उसमें ये डोमेन स्पेसिफिक पेपर है वो डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट का ही होगा। तो मैं बीए ऑनर्स हिंदी लेना चाहता हूँ तो हिंदी के प्रश्न आएंगे। भैया मैं बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस लेना चाहता हूँ तो मुझे पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चंस मिलेंगे। मैं ज्योग्राफी ऑनर्स करना चाहता हूँ, मुझे ज्योग्राफी मिलेंगे। मैं बीए प्रोग्राम करना चाहता हूँ तो पच्चीस पच्चीस नंबर के समझ लो सभी मिलेगा, हिस्ट्री भी मिलेगी और ज्योग्राफी भी मिलेगा, पॉलिटी भी मिलेगी, इंग्लिश भी मिलेगी। तो ये मतलब बीए प्रोग्राम में तो कॉमन सभी सब्जेक्ट आ जाते हैं, समझ गए ना। और इस हिसाब से आपका पार्ट बी जो है डोमेन स्पेसिफिक रहने वाला है। बात करें पार्ट सी, आपने बोला कि भैया तीन पेपर हैं, बिल्कुल तीन इसके अंदर सेट होने वाले हैं, मतलब तीन पार्ट होंगे। तो तीसरा पार्ट जो होगा वो जनरल एप्टीट्यूड का पेपर होगा। जनरल एप्टीट्यूड का मतलब ये है इसके अंदर ये सभी के लिए कॉमन होगा। कॉमन है तो इसमें सभी जो यूनिवर्सिटीज़ के हैं, चाहे वो यूजी का हो पीजी का हो, सभी के लिए सी तो है कंपलसरी, समझ गए, सभी देने वाले हैं। और इसके अंदर जो कि पार्ट जो है, पार्ट अभी पूरा क्लियर नहीं किया करा गया है, तो आपको मैं एक जो ऊपर से हम ओवरव्यू में आपको दे देता हूँ कि आगे देखिए क्या क्या इसमें होगा। जनरल एप्टीट्यूड आप सभी जानते हैं कि आपने जो भी all India rank, all India कभी कोई एग्जाम दिया होगा तो वहाँ पे ये होता है, जैसे एंट्रेंस का एग्जाम दे दिया आपने, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के दिए होंगे तो वहाँ पे सबको पता है आपकी रीजनिंग आती है, मैथ आती है, इंग्लिश और जी के जी एस, तो ये कॉमन एप्टीट्यूड के पेपर में कंसीडर किए जाते हैं। तो ये होने वाले हैं पार्ट सी में। तो I hope जितनी भी आपको मैंने इसमें डिटेल्स बताई हैं ये आप सभी को अच्छी लगी होंगी। और जो भी इसमें इंपॉर्टेंट अपडेट्स आती रहती है cucet की, आप सभी को पता है कि हिंदी साहित्य चैनल फर्स्ट ऑफ ऑल उसको सबसे पहले आपके पास पहुंचा देता है। तो मैं आप सभी को यही बताना चाहता हूं, आप सभी जुड़े रहें हमारे चैनल से। जैसे भी जैसे भी कोई इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगी, JNU, BHU, Jamia, DU, MU, कोई सी भी एनटीए को भी लेके, तो सबसे पहले आपके पास मिल जाएगी। और आप सभी TELEGRAM CHANNEL से भी जुड़ेंगे, TELEGRAM CHANNEL पर आप सभी को सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलती रहती हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करना, जैसे कोई भी ऐसे नोटिफिकेशन आए उसके उसकी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। बिल्कुल आज की वीडियो को यहीं एंड करेंगे। कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपका रिप्लाई दिया जाएगा। बिल्कुल जय हिंद, जय भारत।